हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं mechaworkstudy. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं polytechnic first year, second year and third year के syllabus के बारे में। आपका ब्रांच कोई भी हो, कोई सा भी ब्रांच हो, कोई सा भी ईयर हो, आपके syllabus के बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे। और यहाँ पे polytechnic में अच्छे नंबर लाने के लिए syllabus का जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि syllabus के अकॉर्डिंग आप चलेंगे तो पेपर उसी तरीके से सेट होते हैं और आपको जो है एग्जामिनेशन में कोई भी पॉइंट ऐसा ना हो जो कि syllabus में ऐड हो और आप उसको ना पढ़े हो। इस बात को जो है पूरी तरीके से ध्यान दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों आप ही लोगों की डिमांड थी कि सर हम लोगों का जो 2020 का syllabus है उसके बारे में थोड़ा हम लोग डिटेल्स में बता दीजिए, क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़ना है और कैसे कैसे पढ़ना है, कितने कितने लेक्चर होंगे हर वीक में, कितने कितने हम लोगों का प्रैक्टिकल कितने कितने घंटे का होगा, वो सारी चीज़ें जो है हम आपको बताएंगे। और अगर आप polytechnic के स्टूडेंट्स हैं तो mechaworkstudy channel से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम को लॉस करते हुए हम डायरेक्टली अपने syllabus से चलते हैं। तो चलिए दोस्तों, फाइनली अपने हम गूगल क्रोम पे आ चुके हैं और यहाँ पे आप जस्ट टाइप करेंगे BTEUP। आप BTEUP search कर देंगे यहाँ पे और जो यहाँ पे आपका पहला इंटरफेस आएगा उसको आप क्लिक कर दीजिएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन हमारा यहाँ पे ऑफिशियल पेज खुल चुका है और आप इसके डायरेक्टली यहाँ पे syllabus पे आ जाएंगे। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा syllabus का आइकन, आप इस पर जस्ट क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, बहुत सारे पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे। पहला पॉइंट है, हम नीचे शुरुआत करते हैं और डायरेक्टली ऊपर जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जिनका एनुअल है उनका भी यहाँ पे syllabus मिल जाएगा। और यहाँ पे मेन मेन पॉइंट पे हम बात करेंगे और जो हमारे काम की चीज़ें हैं उसको हम देखेंगे। और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे रिवाइज syllabus जो है 2018-19 का जो था तो वो रिवाइज syllabus आया था, उसमें जो है क्योंकि यहाँ पे जो पहले से क्या था हमारा 2017-18 का, उसमें जो कुछ चीज़ें परिवर्तित की गई थी तो यहाँ पे 18-19 का आया था। फिर उसके बाद जो है इफेक्टिव हमारा जो है जुलाई 2019 से 20 तक, यानी कि 2020 तक जो आप लोगों का syllabus चलेगा वो आपका ये वाला है, ये हम लोगों का फाइनल syllabus है। चलिए इसको ओपन करके हम आप लोगों को दिखा देते हैं किस तरीके से जो है ब्रांच वाइज आपका syllabus दिया हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे नीचे आ रहे होंगे तो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो है जुलाई से वैसे सेशन चलने वाला था, लेकिन अभी तो जो है अभी आपका second year and third year का जो स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का तो स्टार्ट हो जाएगा एक तारीख से, और जो नए स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का जो है यहाँ पे दिसंबर में स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे आप syllabus को देख सकते हैं, सिविल इंजीनियरिंग का आपको syllabus यहाँ पे मिल जाएगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का मिल जाएगा, और यहाँ पे सारे ब्रांचेज जो है यहाँ पे दी हुई हैं। आप अपने ब्रांच के अकॉर्डिंग यहाँ पे अपना syllabus देख लेंगे। और यहाँ पे जो है जिन बच्चों का यहाँ पे फार्मेसी है वो अपने ईयर वाले में देख लेंगे, वहाँ पे उनका मिल जाएगा। यहाँ पे ये सेमेस्टर वाइज यहाँ पे आप लोगों की जो है कोर्सेज यहाँ पे syllabus वाइज यहाँ पे दिए हुए हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जो मान लीजिए कि आपका यहाँ पे ब्रांच जो है वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। चलिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग मैं यहाँ पे आपको ओपन करके समझा देता हूँ किस तरीके से जो है आप लोगों का यहाँ पे syllabus है और कैसे कैसे यहाँ पे उसका डिवीज़न किया गया है। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल आप पेज नंबर दो पे चले आएंगे और यहाँ पे जो है आपको शॉर्टकट में जो है आपका सब्जेक्ट यहाँ पे मिल जाएगा। सेमेस्टर वाइज आपके यहाँ पे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। आपको पहले सेमेस्टर की बात करें तो आपका जो सब्जेक्ट है वो ये सारे सब्जेक्ट जो है आपको पढ़ने हैं, communication skill, mathematics, physics, chemistry, drawing और आपका बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और जनरल वर्कशॉप। और यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर की बात करें तो सेकंड सेमेस्टर में भी आपको इस तरीके से कुछ यहाँ पे सब्जेक्ट दिए हुए हैं। और यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर के यहाँ पे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। मेन चीज़ है हमको ये देखना कि हमारे जो क्लासेज हैं वो कैसे कैसे चलते हैं और कितने कितने मार्क्स जो है हम लोगों के कैसे कैसे ऐड होते हैं, जो कि हमारा फाइनल रिजल्ट में शो करता है। तो उसके लिए आप डायरेक्टली पेज नंबर उन्नीस पे चले आएंगे। ठीक है, मैं आपको डायरेक्टली पेज नंबर उन्नीस पे ले चलता हूँ और आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें हम यहाँ पे समझा देते हैं। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले सेमेस्टर स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई हैं, उसको बारीकी से यहाँ पे समझ लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप लोगों का जो हंड्रेड मार्क्स होता है वो कैसे ऐड होता है आपके और कितने कितने लेक्चर जो है आप लोगों के यहाँ पे निर्धारित किए जाते हैं बोर्ड के द्वारा। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपके सब्जेक्ट यहाँ पे मिल जाते हैं, कोई भी सा भी आपका ब्रांच हो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे एक वीक में कितने पीरियड चलने चाहिए वो चीज़ें यहाँ पे दी हुई रहती हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है आप लोगों का, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे मार्क्स इन इवेल्युएशन स्कीम। इसका मतलब ये होता है कि जो आप लोगों का मार्क्स है वो कितने पार्ट्स में डिवाइड होता है। बेसिकली हमारा दो पार्ट्स होता है, एक तो हमारा इंटरनल मार्क्स होता है जो कि कॉलेज से जाता है और एक एक्सटर्नल मार्क्स होता है जिसका हम थ्योरी एग्जामिनेशन देते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो आप लोगों का कॉलेज से मार्क्स मिलता है वो टोटल थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल का मिला करके आप लोगों का तीस नंबर दिया जाता है। ठीक है, और आप लोगों का जो एग्जाम होता है यानी कि आप लोगों का पचास नंबर का तो एग्जाम होता है जो कि ढाई घंटे में लिया जाता है। उसके बाद आप लोगों का बीस नंबर जो है प्रैक्टिकल होता है। इस तरीके से जो है सत्तर नंबर आपका हो जाता है एक्सटर्नल असेसमेंट। मतलब ये है कि कॉलेज से ये, ये मार्क्स नहीं भेजे जाते हैं, सत्तर नंबर जो है आप लोगों को बोर्ड से दिया जाता है और जो आप लोगों का ये तीस नंबर है वो कॉलेज से दिया जाता है। इस तरीके से सत्तर और तीस आप मिला देंगे तो आपका हंड्रेड मार्क्स यहाँ पे ऐड हो जाता है। तो कुछ इसी तरीके से जो है आप लोगों को यहाँ पे मार्क्स दिए जाते हैं। तीस नंबर कॉलेज देता है पर सब्जेक्ट आपको और सत्तर नंबर जो है आप लोगों को बोर्ड देता है पर सब्जेक्ट। इस तरीके से सत्तर और तीस मिलाएंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो जाता है। और आप हंड्रेड परसेंट में कितना पाते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। चलिए दोस्तों, अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आप किसी भी सेमेस्टर में हैं और आपका कोई सा भी ईयर हो, आपका कोई सब्जेक्ट है, उसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, आपको डिटेल्स में पता कैसे चलेगा कि हमको जो मान लीजिए आपका फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ है, कुछ भी सब्जेक्ट है, मैकेनिक्स है, टोम है, सोम है, डिज़ाइन है, तो उसमें आप लोगों को क्या-क्या कंटेंट आपको पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है, वो सारी चीज़ें आपको कहाँ से मिलेंगी। तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे, बेसिकली पेज नंबर अप्रॉक्सीमेट 29 पे, ठीक है। आप 29 पे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे हम यहाँ पे एक ले लेते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट, ठीक है। इसको लेकर के हम आपको समझा देते हैं किस तरीके से आपका कंटेंट देखना है। तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा डिटेल्ड कंटेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि हमको पढ़ना क्या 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 है। अगर मैथ की हम बात करें तो algebra one, algebra two, trigonometry, calculus one, calculus two, ये चीज़ें हमको यहाँ पे पढ़नी है। और अलजेब्रा वन में क्या-क्या पढ़ना है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है। आप इसी तरीके से जो है इसको पढ़ सकते हैं और अपना टॉपिक कवर कर सकते हैं, आपको क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप अपना सिलेबस जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट करते हैं तो बोर्ड में आपका एक भी मार्क्स छूटने वाला नहीं है। तो आप किसी भी ब्रांच के कोई भी स्टूडेंट हो, आप अपना सिलेबस जो है चेकआउट इस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि हम लोगों का जो मार्क्स होता है वो कितने पॉइंट पे डिपेंड करता है। तो जो हम लोगों का जो मार्क्स होता है वो हमारा टोटल चार पॉइंट पे डिपेंड करता है, ठीक है। पहला पॉइंट हमारा ये होता है कि आप लोगों का जो इंटरनल मार्क्स है, ठीक है, जो कि मार्क्स हमारा कॉलेज से भेजा जाता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। उससे आपका परसेंटेज जो है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। इंटरनल मार्क्स है, उसके बाद हमारा एक्सटर्नल मार्क्स है, उसके बाद हमारा प्रैक्टिकल है, उसके बाद हमारा वाइवा है। ये चार चीज़ें जो है आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स जो है उसमें जो है सेवेंटी से एटी फाइव परसेंट मार्क्स लाने में काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं और सेवेंटी से एटी फाइव परसेंट मार्क्स काफ़ी अच्छे माना जाते हैं डिप्लोमा में। उम्मीद दोस्तों वीडियो को पसंद आया होगा। वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और mechaworkstudy चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching, take care.